Welcome RUHS MK channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइज, RUHS की काउंसलिंग को शुरू होने को लेकर बहुत बड़ा अपडेट। जी हाँ बिल्कुल, आपके काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे सर ये जो RUHS की काउंसलिंग है नर्सिंग की, पैरामेडिकल की, फार्मेसी की, इसको कब से शुरू किया जाएगा और इसका पूरा का पूरा प्रोसेस क्या रहने वाला है और काउंसलिंग के लिए कौन-कौन एलिजिबल है। जी हाँ बिल्कुल, इसके लिए भी योग्यता चाहिए तभी आप काउंसलिंग करवा सकते हो। तो मिनिमम कितने अंक वाले काउंसलिंग करवा सकते हैं उसका भी अपडेट हम आपको देने वाले हैं। तो यहाँ पर आप अपडेट देख पा रहे होंगे, काउंसलिंग में एक होती है आपके फर्स्ट काउंसलिंग, एक होती है सेकंड और एक होती है थर्ड काउंसलिंग। तो इसका पूरा प्रोसेस क्या रहने वाला है चेकआउट कर लेते हैं। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि काउंसलिंग आपकी बहुत जल्द शुरू होने वाली है और इसकी गाइडलाइन आपको तुरंत टेलीग्राम पर सेंड कर दी जाएगी। इसकी जो गाइडलाइन है आपको फॉलो करना होता है, हर एक वर्ष इसकी नई नई गाइडलाइन शुरू होती है। तो बेसिकली आप इसके योग्य हो या फिर नहीं, योग्यता आपकी है या नहीं काउंसलिंग की, वो भी आपको इस वीडियो में पता लग जाएगा। और प्राइवेट जो कॉलेज है, काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे प्राइवेट कॉलेज के ऊपर कि प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने का क्या-क्या एडवांटेज है और क्या-क्या डिसएडवांटेज है, उसके ऊपर भी हम बात करने वाले हैं। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि काउंसलिंग के द्वारा गवर्नमेंट के अलावा सेमी गवर्नमेंट में भी आपको एडमिशन मिलता है और एडमिशन के साथ साथ आपको प्राइवेट में भी यहाँ पर एडमिशन मिलता है। तो यहाँ पर अगर आपको प्राइवेट कॉलेज मिलता है, जैसा कि आप यहाँ पर लिस्ट देख पा रहे होंगे, ये सभी प्राइवेट की लिस्ट है प्राइवेट नर्सिंग कॉलेजेस की, जो जानी मानी है ना, ये उसी के नाम यहाँ पर शो किए हुए हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो अगर आपका प्राइवेट कॉलेज मिलता है तो आपको क्या-क्या एडवांटेज इसमें मिलते हैं और क्या-क्या डिसएडवांटेज रहते हैं, इसकी भी चर्चा हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो काउंसलिंग के द्वारा जिनके 50% से कम अंक है उनके चांसेज है यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज मिलने के। तो अगर आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, कुछ सीटें होती है, 20-25 सीटें ऐसे प्राइवेट में होती है जो कि काउंसलिंग के द्वारा फिलअप की जाती है। तो यहाँ पर अगर आपको कॉलेज मिलता है, बाई चांस अगर गवर्नमेंट नहीं मिला, अगर आपको प्राइवेट मिलता है तो उसके क्या-क्या, देखो अगर आपको प्राइवेट कॉलेज मिलता है ना तो, तो कोई भी अंतर यहाँ पर नहीं है, बस फीस का अंतर आपको देखने को मिलेगा। जहाँ पर प्योर जो गवर्नमेंट है एसएमएस, यहाँ पर फ्री में आपका कोर्स हो जाता है बीएससी नर्सिंग का। वही सेमी गवर्नमेंट में ओबीसी जनरल वालों की 50,000 जो फीस है, वही प्राइवेट में आपकी फीस रह जाती है 70,000 के अबाव। इतना सा फर्क आपको देखने को मिलता है गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट और प्राइवेट में। अब आप बोलेंगे कि यहाँ पर टीचिंग का जो माहौल रहता है पढ़ाने का, वो किसमें बेस्ट रहता है, गवर्नमेंट में या फिर प्राइवेट में। तो जैसा कि सभी को पता है कि अगर आप प्राइवेट कॉलेज में यहाँ पर आप जाओगे तो टीचिंग का तो आपको यहाँ पर मिलेगा ही सही, बट फिर क्लिनिकल का इतना नहीं मिलेगा आपको।
क्लिनिकल का आपको मिलेगा, जो ट्रेनिंग बोलते हैं, ये गवर्नमेंट में ही मिलता है अधिकतर, क्योंकि गवर्नमेंट में काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स आ जाते हैं, काफ़ी सारे कैंप्स आ जाते हैं, बड़े-बड़े हॉस्पिटल इसमें इंक्लूड किए हुए होते हैं, तो ये बड़ा फ़ायदा रहता है टीचिंग का प्राइवेट में, क्लिनिकल का गवर्नमेंट में। तो हर एक जगह पर अपना अपना एडवांटेज है और डिसएडवांटेज है। अब आप बोलेंगे स्कॉलरशिप, तो स्कॉलरशिप तो गवर्नमेंट में भी आती है तो प्राइवेट में भी आती है, दोनों में स्कॉलरशिप बराबर आपको मिलती है। अब आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट करेंगे, सर योग्यता क्या होनी चाहिए काउंसलिंग के लिए? तो काउंसलिंग के लिए सभी कैंडिडेट यहाँ पर योग्य है। जी हाँ बिल्कुल, जिन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया वो सभी काउंसलिंग यहाँ पे करवा सकते हैं। सही सुना आपने, काउंसलिंग यहाँ पर सभी करवा सकते हैं, सभी के सभी जिन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया, चाहे आपके 25 नंबर है, 20 नंबर है, 15 नंबर है, ठीक है, 30 नंबर है, जो भी आपके नंबर है, आप काउंसलिंग करवा सकते हो, कोई नहीं रोक सकता आपको। बट आपको कॉलेज मिलेगा या फिर नहीं, ये डिसाइड करेगी आपकी काउंसलिंग। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जो एस एम एस है यहाँ पर 100 सीट है, और जो RUHS है यहाँ पर भी 100 सीट है, और जो कोटा का है ना यहाँ पर भी 100 सीट है, और जो जोधपुर का है यहाँ पर भी 100 सीट है, बीकानेर का है यहाँ पर भी 100 सीट है। तो इन पांचों में तो हंड्रेड हंड्रेड सीट है, तो 500 सीटें तो आपकी ये हो गई, जयपुर RUHS और कोटा, कोटा, जोधपुर, बीकानेर। चलिए हम आपको दिखा देते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर तो हंड्रेड हंड्रेड है ही सही। अब इसके अलावा नए कॉलेज ओपन हो चुके हैं 2021-22 में, जो इनके अलावा हम आपको बताएंगे करौली में भी ओपन हो चुका है, पाली में हो चुका है, सीकर में हो चुका है, जहाँ पर 60-60 सीटें आपको मिलेगी। इन सब के अलावा भरतपुर, भीलवाड़ा, इन पे भी 60-60 सीटें आपको मिलने वाली है। तो ओवरऑल सीटें काफ़ी सारी हो चुकी है। यहाँ पर आपको जो शेड्यूल दिखा रखा है, इसके अलावा भी यहाँ पर चूरू में भी ओपन हो चुका है, भीलवाड़ा में, बाड़मेर में, पाली में, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी सारी सीटें हो चुकी है, ऑलमोस्ट 1200 के भी अबव यहाँ पर सीटें हो चुकी है। जब आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी तो वहाँ पर सीट मैट्रिक्स आपको दिया जाएगा 2021-22 का, जिसमें ये सीटें इंक्लूड की हुई होगी। जी हाँ बिल्कुल, चलिए हम आपको दिखा देते हैं। जैसे आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी यहाँ पर शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर शेड्यूल आपको मिल जाएगा और सीट मैट्रिक्स हर बार दिया जाता है कि इस साल कौन-कौन से कॉलेजेस में यहाँ पर एडमिशन होने वाले हैं। उसी के अकॉर्डिंग फिर आपको चॉइस फिलिंग करनी होती है और चॉइस फिलिंग आप कितनी भी कर सकते हो। कल हमने आपको बताया भी था हमारे फॉर्म के माध्यम से कि चॉइस फिलिंग आप जितनी चाहो उतनी कॉलेजें भर सकते हो। आप चाहो तो 100 200 जितनी चाहो उतनी भर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पर चलिए हम आपको कमेंटों का रिप्लाई भी देंगे कि आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा।
सो गाइस, काउंसलिंग का शेड्यूल हर साल जारी किया जाता है, पिछले साल का शेड्यूल है, तो इस साल भी इस प्रकार का शेड्यूल आपको मिलेगा, जिसमें आपको कब से चॉइस फिलिंग करनी है, कब से इसके लास्ट डेट रहने वाली है ना, इस प्रकार आपको मिलेगा। 2021-22 का भी किस टाइम पे आपको ज्वाइनिंग लेनी है, सब कुछ आपको मिलेगा। तो पिछले साल का शेड्यूल की शर्तें ये थी, ये देख लो आप, इस प्रकार की शर्तें थी। ये देखिए कि कहाँ पर कितनी सीटें, और यहाँ पर government college of the self finance, इसमें जवाहर झालावाड़ नर्सिंग कॉलेज, ये आपके उसमें दिया हुआ नहीं है शेड्यूल में, तो यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि यह झालावाड़ वाला है ना, सौ सीटें है यहाँ पे, तो ये झालावाड़ वाला भी इन्होंने सेमी गवर्नमेंट यहाँ पर माना है, सेल्फ फाइनेंस्ड, जिस प्रकार कोटा का है, बीकानेर का है ना, उसी प्रकार। तो आप चाहो तो इसको भी फिलअप कर सकते हो अपनी काउंसलिंग में। तो हर बार कोई भी अपडेट हो वो यहाँ पर दी जाती है, कितनी पीस होती है हर बार दी जाती है। पिछले साल यहाँ पर दस हज़ार पीस थी। ये देखिए डॉक्यूमेंट्स वही चाहिए आपके, ये तो आपको ज्वाइनिंग के टाइम पे चाहिए, रिपोर्टिंग के टाइम पे, काउंसलिंग के टाइम पे बस आपका रिजल्ट एडमिट कार्ड काफ़ी है। तो पिछले वीडियो में जो कमेंट थे उसको चेकआउट कर लेते हैं। सो चलिए आपके कमेंटों का रिप्लाई चेकआउट हम कर लेते हैं। पहला कमेंट है यशपाल राठौर, सर अगर फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में कॉलेज मिल जाए तो use second round third counselling में भाग लेने, भाग लेना है, बताइए। अगर फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में कॉलेज मिल जाए ना तो कोई दिक्कत नहीं, आप चाहो तो सेकंड में भी ले सकते हो, क्योंकि अ-, अगर आपको पहला कॉलेज पसंद आ गया तो अगर आप उसी में रहना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं, आपको सेकंड में कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पसंद नहीं आता है तो आप सेकंड काउंसलिंग करवा सकते हो, अगर सेकंड भी पसंद नहीं आए तो थर्ड काउंसलिंग करवा सकते हो, है ना। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट आपको फर्स्ट में पार्टिसिपेट अवश्य लेना है, है ना। डायरेक्ट आप सेकंड और थर्ड में नहीं ले सकते, तो फर्स्ट में कंपलसरी है। एपिसोड का कमेंट है, प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन लेने पर एस सी कैटेगरी में स्कॉलरशिप मिलती है क्या? बिल्कुल मिलती है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है एपिसोड का। हंड्रेड परसेंट आपको स्कॉलरशिप मिलती है एस सी में। चलिए एम आर, कब स्टार्ट होगी काउंसलिंग? बस वन वीक के लिए बोला है RUHS वालों ने, तो वन वीक में हो जाएगी, आपको बिल्कुल ही चिंता नहीं करनी है, क्योंकि इतना सा तो टाइम लगेगा ही लगेगा काउंसलिंग में। और चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा, तो सबसे पहले आपको मिलेगी। केशव फोर्टी फाइव एट ब्लेस, कोई प्राइवेट कॉलेज जयपुर में मिल सकता है? प्राइवेट मिल जाएगा hundred percent. Ajit Singh, counselling fees college नहीं मिलने पर रिफंड हो जाएगी क्या? देखो हर साल रूल अलग अलग होता है। जब आपकी फीस दस हज़ार रुपये लगती थी ना काउंसलिंग की, ये तो रिफंड होती थी, बट अब कम लगने लग गए चार पाँच सौ रुपये, तो अब शायद ये नॉन रिफंडेबल होती है। अधिकतर केसेज में रिफंड कर दी जाती है अगर आपको कॉलेज नहीं मिलता है तो।
राहुल, सर 46 है एस सी मेल को काउंसलिंग में कौन कौन से कॉलेज फिल करने चाहिए? मेरे हिसाब से जिनके 56 है ना एस सी टोटल गवर्नमेंट ही फिलअप करनी चाहिए। एस एम एस पहले नंबर पे, दूसरे पे RUHS, फिर आप कोटा, उदयपुर, बीकानेर, ये सारे भर सकते हो। जिनके 56 है उनको टोटल गवर्नमेंट ही भरना चाहिए पहले तो। केशव सर मेरे 32 है, ए डब्ल्यू एस है, मेरे को प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। इसके अलावा योगेश जी का कमेंट है, सर पैरामेडिकल की काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी? जब आपकी नर्सिंग की होगी, जब आपके फार्मेसी की होगी, उसी टाइम पे पैरामेडिकल की स्टार्ट होगी। यानी कि कहने का मतलब एक साथ होगी सभी की। Study with Saumya, sir 57 girls हूँ, जनरल से गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगी जोधपुर का चांस है गवर्नमेंट मिलने के, क्योंकि आप गर्ल्स हो ना तो आपको मिलने के पूरे पूरे चांसेज है। 57 बहुत अच्छे अंक है आपके। I U V new government college hospital से अटैच है या नहीं, है ना? अधिकतर अटैच ही होती है, क्योंकि आपको ट्रेनिंग करनी होती है ना तो अटैच में होते हैं। अगला कुशी, सर मैं अदर स्टेट से हूँ, मेरे 53 है ना, 53 आए आपके, गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या? सो आपको गवर्नमेंट मिलने के चांसेज है, बट थर्ड काउंसलिंग तक। लक से सर प्राइवेट कॉलेज की कितनी फीस है? पचास, तीस से पचास, प्राइवेट की सत्तर के अबाव रहेगी। अगला कमेंट विक्टोरी 333 का, छत्तीस ओबीसी में प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा आपको। सरवन शर्मा चालीस E W S boy private. Rasna sir documents क्या क्या रिक्वायरमेंट होंगे काउंसलिंग के लिए? एडमिट कार्ड या फिर आपका रिजल्ट या फिर आपके फॉर्म जो भरा था ना, बस यही खूब है काउंसलिंग के लिए। तो जब आपको कॉलेज मिल जाएगा तब काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, दसवीं बारहवीं मार्कशीट भी चाहिए, टीसी भी चाहिए। ये कॉलेज मिलने के बाद की बात है, काउंसलिंग के टाइम पे तो आपको ओनली एडमिट कार्ड ही खूब है। लव एनालिसिस, फार्मेसी की काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी? बस सात दस दिन का टाइम लगा हुआ है बस, नर्सिंग में, फार्मेसी में, पैरामेडिकल में एक साथ शुरू हो जाएगी। तो काफ़ी सारे कमेंट है, अगर आप कमेंट करके बोलोगे सर कमेंट के ऊपर वीडियो बनाइए तो हम आपके लिए स्पेशल वीडियो बना देंगे, बट आप बताओ कमेंट करके।